Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के डेली करंट अफेयर्स की सीरीज में हम लोग देखेंगे 28 मार्च 2023 के करंट अफेयर्स को, और वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो के एंड में 27 मार्च 2023 के करंट अफेयर्स का हम लोग फटाफट से रिवीजन करेंगे और ये आपको सभी competitive Exa के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको सबसे पहले सबसे सटीक डेली करंट अफेयर्स की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, आप उसे भी जरूर ज्वाइन करें ताकि डेली करंट अफेयर्स की वीडियो की जो पीडीएफ दी जाती है आप वहां से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। क्वेश्चन है पहला कि जी ट्वेंटी की भारत की अध्यक्षता के तहत पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह टी आई डब्ल्यू जी की पहली बैठक 28 से 30 मार्च 2023 के दौरान कहां आयोजित की जा रही है? आंसर है इसका option A Mumbai. G twenty की भारत की अध्यक्षता के तहत व्यापार और निवेश कार्य समूह की पहली बैठक 28 से 30 मार्च 2023 के दौरान मुंबई में होगी। इस तीन दिवसीय बैठक के दौरान जी ट्वेंटी के सदस्य देशों, आमंत्रित देशों, क्षेत्रीय समूहों और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के 100 से अधिक प्रतिनिधि वैश्विक व्यापार एवं निवेश में तेजी लाने के संबंध में विचार विमर्श करेंगे। विश्व रंगमंच दिवस वर्ल्ड थिएटर डे दो, अ, 27 मार्च 2023 को किस विषय के साथ मनाया गया? आंसर है ऑप्शन सी रंगमंच और शांति की संस्कृति। विश्व रंगमंच दिवस वर्ल्ड थिएटर डे 27 मार्च 2023 को रंगमंच और सांस-, अ, शांति की संस्कृति विषय के साथ मनाया गया। केंद्र ने देश में कितने राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय स्थापित करने की मंजूरी दी है? आंसर है ऑप्शन बी 5। शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष सरकार ने लोकसभा में बताया कि केंद्र सरकार ने वेद पढ़ाने के लिए आदर्श वेद विद्यालय स्थापित करने का प्रस्ताव किया है। केंद्र ने देश में 5 राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय स्थापित करने की मंजूरी दे दी है। ये आदर्श वेद विद्यालय पुरी, द्वारका, श्रृंगेरी, बद्रीनाथ और गुवाहाटी में स्थापित किए जाएंगे। एबेल पुरस्कार 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है?
आंसर है ऑप्शन सी, एक और दो। लुइस कैफरेली को 2023 का एबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। यह पुरस्कार गणित में नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेशंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम को लेकर दिए गए योगदान के लिए दिया गया है। लुइस कैफरेली को 2023 का एबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार गणित में नॉन लीनियर पार्शियल इक्वेशंस और फ्री बाउंड्री प्रॉब्लम को लेकर दिए गए योगदान के लिए दिया गया है। एबेल पुरस्कार की शुरुआत जाने माने गणितज्ञ नील्स हेर्निक के सम्मान में की गई थी। नॉर्वे की सरकार ने 2001 में इस पुरस्कार की शुरुआत की और 2003 में पहला एबेल पुरस्कार जीएन पियरे को दिया गया। महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 के तेरहवें संस्करण में भारत को कितने स्वर्ण पदक मिले? आंसर है ऑप्शन बी, चार स्वर्ण पदक। महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 के तेरहवें संस्करण का आयोजन नई दिल्ली में 15 मार्च से 26 मार्च 2023 तक आयोजित किया गया। इस चैंपियनशिप में चार भारतीय महिला बॉक्सर अलग अलग वजन श्रेणियों में स्वर्ण पदक जीतने में सफल रहे। स्वीटी बूरा, नीतू घनघस, निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन ने अपनी अपनी श्रेणियों में स्वर्ण पदक जीते। स्वर्ण पदक की श्रेणी में भारत शीर्ष स्थान पर है। जम्मू कश्मीर की पहली महिला वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार से किस महिला को सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, आलिया मीर को। जम्मू कश्मीर की पहली महिला वन्य जीव रक्षक आलिया मीर को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया। आलिया मीर ने पक्षियों, एशियाई काले भालू और हिमालयी भूरे भालू सहित कई जंगली जानवरों को बचाया है। वह सांपों को पकड़ने के लिए सबसे ज्यादा जानी जाती है। न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी के नए प्रमुख के रूप में किसे चुना गया है? आंसर है ऑप्शन सी, डिल्मा रुसेफ को। मार्च तेईस मार्च 2023 को एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस ने सर्वसम्मति से ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति श्रीमती डिल्मा वाना रुसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। मार्च 2023 में आयोजित वायु प्रहार युद्ध अभ्यास से युद्ध सॉरी युद्ध अभ्यास में भारत की कौन से सेना ने भाग लिया? आंसर है ऑप्शन डी, ए और बी दोनों ने, यानी कि थल सेना और वायुसेना दोनों ने। वायु प्रहार अभ्यास भारतीय सेना और वायुसेना द्वारा आयोजित एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। थल सेना और वायुसेना के वायु प्रहार संयुक्त अभ्यास का मकसद ऊंचाई वाले युद्ध क्षेत्रों में हवाई हमलों के समय थल सेना की गतिविधियों के संचालन की क्षमता में वृद्धि करना और आकस्मिक कार्यों को अंजाम देने की प्रणाली में तीव्रता लाना है।
केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री सुश्री अनुप्रिया पटेल ने 27 मार्च 2023 को कहा इंडिया सॉफ्ट के तेईसवें संस्करण का उद्घाटन किया? आंसर है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री सुश्री अनुप्रिया पटेल ने नई दिल्ली के प्रगति मैदान में इंडिया सॉफ्ट के तेईसवें संस्करण का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि दो तक भारत 32 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी के साथ एक विकसित देश बन जाएगा, जो भारत और वैश्विक समुदाय के लिए भी समान रूप से एक निर्णायक क्षण होगा। भारत के L V M three M three उपग्रह सहित वेब इंडिया टू मिशन के तहत कितने उपग्रहों को 27 मार्च को लॉन्च किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, 36 को। भारत के L V M three M three उपग्रह सहित वेब इंडिया टू मिशन के 36 उपग्रहों का भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से आज सुबह सफल प्रक्षेपण किया गया। तो चलिए अब 27 मार्च 2023 के करंट अफेयर्स का रिवीजन करते हैं। स्विस ओपन बैडमिंटन 2023 का डबल्स युगल का खिताब किसने जीता? तो साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने। संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन 22 से 24 मार्च 2023 के बीच कहां आयोजित किया गया? तो न्यूयॉर्क में। विश्व रंगमंच दिवस वर्ल्ड थिएटर डे किस तिथि को मनाया जाता है? तो 27 मार्च को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की किस योजना का संबंध प्रो प्लैनेट पीपल पी थ्री से है, जो पर्यावरण के अनुकूल जीवन शैली को अपनाने और बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध है? तो मिशन लाइफ। अरावली ग्रीन वाला वाल सॉरी अरावली ग्रीन वाल प्रोजेक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सभी कथन इसमें सत्य हैं कि अरावली पर्वत श्रृंखला के आसपास के पाँच किलोमीटर के बफर क्षेत्र को हरित बनाने की एक परियोजना है ये। इस परियोजना में हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली राज्य शामिल हैं। यह परियोजना स्थानीय समुदायों की आजीविका बढ़ाने के लिए कृषि, वानिकी और चारागाह विकास पर भी ध्यान केंद्रित करेगी। बिहार के किस योजना को दिल्ली में आयोजित बीसवें C S I S I G e governance पुरस्कार समारोह में परियोजना श्रेणी के अंतर्गत अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया? तो जल जीवन हरियाली योजना को। घोड़ा जात्रा उत्सव किस देश में मनाया जाता है? तो नेपाल में। हाल ही में किसने कॉफी हाउस कंपनी स्टारबक्स के सीईओ का पदभार ग्रहण किया है? तो सुरेश सक्सेना ने। महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में भारतीय खिलाड़ी निखत जरीन ने 48 से 50 किलोग्राम वेट कैटेगरी में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। विमेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के 75 किलो भार, भार वर्ग में लवलीना बोरगोहेन ने कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। पहला महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यू किस टीम ने जीता? तो मुंबई इंडियंस ने। पहला महिला प्रीमियर लीग मुंबई इंडियन ने फाइनल मुकाबले में दिल्ली को सात विकेट से हराकर जीता। तो ये थे आज के current affairs. I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।